नमस्कार रादाब मेरे दमरोड़ा आप सबका स्वागत करती हो हमारे स्पेशल प्रोग्राम में इस प्रोग्राम में आज हम आपको बताने वाले हैं कि लक्वा अधरंग यानि की ब्रेन अटाच जो है वो किस तरह होता है और इसका खास इलाज आज तक है या नहीं है प्रभावित होता है पुरा एक परिवार जो है एक मायूसी में बैठा रहता है आज तक इसका कोई खास इलाज नहीं था लेकिन डॉक्टर दसन आयरवेदिक हर्बल फॉर्मलेशन ने सेलफोन नियूरो फास्ट रिकवरी कैपसुल का विक्सित किये है जिसके दवारा इसका इलाज अब संभव है इसके बारे में और जानकारी देने के लिए हमारे स्टुडियो में इस कंपनी के MD डॉक्टर जीवन दसन जो है वो मौझूद है और उनसे हम जानकारी लेते हैं इसके बारे में इन कैपसुल के बारे में कि ये कैसे जो है पैरलेसिस यानि की अधरंग को का इलाज करते हैं नमश्कर डॉक्टर दसन सबसे पहले तो मैं आपसे यही पूछना चाहूंगी कि हम लोगों को जैसे पता है कि हाथ पेशिंस जैसे आज की डेत में बहुत जादा बढ़ते जा रहे हैं उसी तरीके से अधरंग यानि की पैरलेसिस के जो रोगी हैं वो भी बढ़ते जा रहे हैं तो क्या कारण है कि यह रोग इतना जादा घर करता जा रहा है ब्लड प्रशुर और शूगर अब ब्लड प्रशुर की तरफ आते हैं बीपी से क्या होता है बीपी से जब ब्लड का जो फ्लो है ब्रेन को जब बहुत जादा जब फ्लो होता है और बीपी जब बढ़ता है प हेमरेजिक और नोन हेमरेजिक हेमरेज में क्या होता है नस्फट जाती है और वहाँ पे ब्रेन के अंदर ही ब्लड ही कथा हो जाता है उसकी वजाए से पेरे परालाइसिस हो जाता है हेमिपलेजिया हो सकता है परालाइसिस बहुत तरह का होता है Hemiplegia, Diplegia, Paraplegia बहुत सारे इसके प्रकार है तो जब ये इन्फार्क्षिन होता है जिसको non hemorrhagic attack बोलते हैं ये इससे mainly hemiplegia होता है इससे जान का खत्रा नहीं रहता है लेकिन मतलब इससे रोगी पूरी तरह से अपंग हो सकता है तो ये दोनों ये BP के बढ़ने से जो है ये स्थिती आ सकती है दूसरा है clot, clot जो कैसे बना, mainly clot बनता है शूगर रोगियों को, डाबेटेज जिनको होती है तो आपने बताया कि क्या कारण है, मतलब क्या क्या कारण हो सकते है इस रोग के लिए किसी भी patient को मिरे खाल से अच्छा नहीं लगता कि वो एक जगा पर पढ़ा रहे या बैट पर पढ़ा रहे, तो इस program के जरिये क्या हम लोगों को बता सकते हैं ये चीज की क्या symptoms हो सकते हैं, क्या लक्षन जो है इस रोग के पहले ताकि वो precautions ले सके उससे पहले ये जो paralysis है, पक्षा गहत है, ये जो brain attack है ये बता कर आता है, mainly, ये 70% रोगियों को इसके लक्षन पहले आ जाते हैं उसमें ये दो तरह के लक्षन हैं, जैसे एक जब attack आ गया वो attack आ गया, उसके बाद क्या होगा, एक तरफ की side जो है वो नहीं चलेगी जैसे हाथ चलना बंद हो गया, पैर चलना बंद हो गया, चलना मुश्किल हो गया मूँ टेड़ा हो सकता है उसमें, और हमारी नजर एक side की, eye side, बिल्कुल weak हो जाती है या नजर आना बंद हो जाता है, और हमारी आंख एक बंद नहीं होती है यह वो लक्षन है जो जब अध्रंग पक्षागात हो जाता है तब के और जो में important जो main चीज है, जब लकवा नहीं होता वो लोगों को कहना चाहता हूँ मैं, कि और दूसरों को भी बताएं वो लक्षन ऐसे लक्षन है कि लकवा नहीं हुआ, लेकिन लक्षन आ रहे है और जा रहे है तो ऐसे रोगी पूरी तरह से इस रोग से बच सकते हैं इसमें क्या होता है, जैसे ही, suppose करो मैं आपको कुछ चीज़ें बहुत important जो लक्षन हो बता रहा हूँ इसमें क्या होता है, कि एक साइट सुन हो गई, फिर ठीक हो गई हमारे ऐसे लगा कि जैसे हमारी उंगली या हाथ, हम काम कर रहे हैं, ड्राइविंग कर रहे हैं, हम बैठे हैं, तो वो सुन हो गया काम नहीं कर रहा है सुन हो गया, सुन मतलब नमनेस आग जाई, वह उसमें कीडियां रेंग ने जैसा अइसास हो गया, अज़ प्राइड भी है, हैविनेस हो गया, वन साइड या एक लिए जो अंग है कोई भी या एक साइड उसमें सुन पन आ गया, उसमें अकडन हो गया, जटके लगने लगग कुछ देर के बाद ये ठीक हो गए, ठीक होने के बाद पुने दुबारा हो गए, तो कई बार हम नर्मली इसको ले लेते हैं कि ये एक आम है, लेकिन ये लक्षन ठीक भी हो जाए, तब भी हमने इनको इनको इंगार नहीं करना, तो ऐसे रोगी चाहिए अपना ब्लड प्रश स catastrophe करें ठीक है और इन चीजों को इंच नार करने पर क्या हो सकता है कई बार जैसे हमने लिय बहुत सारे लोग लेते हैं और उसके बाद उनको पूरा टायका जाते हैं सो दोस्तों आपने सुना चिस रोक के के लिए क्या इलाज है और इन कैपसुल्स का इस्तमाल हम किस तरीके से कर सकते हैं तो डॉक्टर दरसन जहां तक हमें पता है कि इस रोग के लिए यानिकी पैरलिस या दरंग के लिए अभी तक प्रॉपर जो है वो ट्रीट्मेंट नहीं था लेकिन आयरवेदिक में जो कि आपने विक्सित किया है ये इलाज इसके बारे में प्लीज हमें थोड़ा डिटेल में बताईए है लिए इसा है कि इसजो ये रोग है इसका इलाज पूरी तरह से संबव है और हमारे शास्त्रों में इसका इलाज लिखा हुआ है बोत सारी ऐसी हर्प्स है इंग्रिदियेंट्स है जो इस रोग के ओ उपर काम करते है जरूरत थी उनको ढूनने की और उसको यूच करने की इ तो हमने मैं बच्चपन में देखता था इस प्रोजेक्ट को शुरू से जुड़ा हूँ इससे फादर साब टीटमेंट करते थे लोग पेशेंट्स को उठा के लेके आते थे और एक सबता के बाद मैं देखता था कि वही जो पेशेंट बैड के उपर था और जिसको उठा के है वो अपने आप चल करके और आरा है मेडिसन लेने तो हमने सोचा अभी इस प्रोफेशन में कि क्यो ना एक ऐसी दवा बना दी जाए उसको रिजिस्टर करवाया जाए ताकि ये दवा हर जगा पे मिले क्योंकि क्या होता है कि पेशेंट इस रोग में जो ताइम की जो एक अपने जो फर दुवार में कुषग कराएं के वार्द होता है एक मिनट में क्याता हूँ एक सैकि लाक मिलियन कोश्काई जो भीक हो जाती है तो अगर हम ताइम ।ाइम पे मैडिसं देंगे तो ताइम पे पेसेंट को अवेलाबल ऱ हो जाएग ऑने श stitching से बीशे लाई तो तो यह डिशन हमने इसको बनाया है और अब इसको हमने रोड़ड़ करवाने की हम कोशिश कर रे एंद कि इस मैडिसन से मैं आपको यह बताना चाहता हूंग यह जो आपने कोश्चिन किया था उसे में रठत के संचार को ठीक करती है रटत ईसाब को ठीक होने, नीचिखे पैंदी का संचार को टीक करती है ब्रापर श्यां मिलने से अच्चाये को तो यह रोगी ऑतने जérence रंदरबद जहाँ जाह रोगी चलिए पहाएंद hatırओने अर यह बहुत जल्दी जो है, यह मैडिसन इसको ठीक करती है, ऐसे रोगी हमने देख रहा है कि एक घंटे में भी ठीक हो जाते हैं हमारे यहां पर, तो कई बार कुछ रोगीयों को समय थोड़ा सा लग जाता है, फंदरा दिन भी लग जाते हैं, तस दिन भी लग जाते हैं, तो ऐसे रोगी बिल्कुल ठीक हो जाते हैं, दो महीने वाले जो केसिस हैं, वो अमूमन पंदरा से बीस दिन में उनमें जो है सुदार के लक्षन आज आना शुरू हो जाते हैं, उसके बाद आप इसको हो सकता है, डेड महीना या दो महीने पे आपको यह मैडिसन लेनी तो वो इन शौर्ट पीरेड जैसे कि दस दिन, पांच दिन में, स्पीच में, फिफ्टी परसेंट जो है वो इंप्रूमेंट पहले ही आजाता है वन वीक में, तो यह हमने देखे हैं परेनाम, परेनाम स्रुईकल की वजह से आपको कई बार जो है वो परालाइस होता है, ल या कहीं कुछ ट्यूमर वगारा बन गया, तो वो पैराप्लेजिया हो सकता है, कौारीजिया हो सकता है कई वर अमंपहता बाल मूतर का पता नी चलता, उसकी वजह से रोग को पता नी चलता, वो यह अठथा मंपहता है, तो यह चीजों के कारण भी होता है, इसमें यह मैद आज की डिएट में जब किसी को पैरलाइसिस का टैक होता है वो जब दवाईया देते हैं तो थोड़ा बहुत सुधार अपने आप आपाता है पेशन्ट में पेशन्ट सोचता है कि वो खास तरीके से specially वो इसी medicine से ठीक हो रहा है जबकि हकीकत यह है कि एक natural process होता है 20% 40% सुधार अपने आपाता है और उसके बाद वो सुधार जो है वो रुक जाता है तो जरूरत है कि starting में ही चाहे patient hospital में है तो वो आयरवेदिक treatment साथ में ले और हो सके तो अगर patient होश में है तो उसको hospitalized होने की बिल्कुल जरूरत नहीं है वो अपने टेस्ट करवाए है उसके बाद हमारी ये जो medicine हो शुरूर कर दे जिससे वो कुछ ही गंटों में ठीक हो सकता है और ये मैं आपको बताऊं कि ये जो medicine है इसका किसी परकार का कोई side fact नहीं है आप अम शूर डॉक्सर साब की यहां पर हमारे व्यूवर्स का एक question जरूर होगा कि जब तक आपने हमें देखा नहीं है जब तक आपने हमें डागनॉज नहीं किया है अब कैसे कह सकते हैं कि हम ये medicine ले और हम ठीक हो जाए इसके बारे में उनको बताईए कि ये medicine जो है आपके पास आए बिना भी वो ले सकते हैं इसमें ये है कि इस medicine को लेने से मैं दर्शकों को बताना चाहूंगा कि ये medicine लेने से जैसे ये एक brain stimulator है ये नाड़ी की विकृत्ती है उसको दूर करती है ब्लड रक्त के संचार को ये ठीक करती है तो इसमें जैसे हमारे पास जो patient आते हैं उनका BP, sugar ये सब चेक करते हैं उनमें खून की कमी तो नहीं है उनमें जो diet उनकी ठीक है ये सारी चीज़ें हम यहां पर देखते हैं तो ये हमने medicine में एक literature है हमारी medicine के अंदर जिसमें ये सब चीज़ें लिखी हुई है कि अपना जो BP है उसको control रखिये किसी भी doctor की मदद से, साहता से शूगर को control रखिये, diet ऐसे लीजिए और ये अप जो अगर आपको भूख ठीक नहीं लगती तो आप उसको देखिये, कोई liver tonic आप ले सकते हैं तो कोई देखने का ज्यादा वो नहीं जुरूरत नहीं है इसमें, medicine की जुरूरत है ये हमने medicine से blood circulation को ठीक करना होता है cells को revive करना होता है जिससे रोगी ठीक हो जाए और इससे results मिलते है रोगी के लिए help line भी create की है कि रोगी हमें internet के माध्यम से हमारी website में अपना patient form फिल कर सकता है phone के माध्यम से हमें बता सकता है और अगर ना भी रोगी चाहे तो literature पढ़के खुद का treatment यह किसी चिकित्सक की साहता से उसको ले सकता है कोई खुद भी ले सकते हैं कोई ऐसी जरूरत नहीं है मैं समझता हूँ कि रोगी को आना पड़े और दिखाना पड़े यहां पे एक और सवाल में आप से पूछना चाहती हूँ कि जैसे आपने बोला कि इसके जो कारण है या इसके जो symptoms है उसका हम ख्याल पहले से हमें पता लग जाता है सो इसे precautionary भी हम यह ले सकते हैं यह medicine हाँ जी बिलकुल इस medicine को हम precautionary ले सकते हैं कोई भी patient ले सकता है इसको हमारे बहुत हमारे पास patient ऐसे आते हैं जो हर साल कुछ लोग तो यूज करते हैं इसको इसका एक पैक यूज कर लेते हैं जिनको शूगर रहता है वो यूज कर लेते हैं क्योंकि शूगर वाले patients मैंने आपको बताया था कि फाइबर बनने की वज़ा से से छूटे चोटे शूटे बन जाते हैं उनको सुन पन रहते हैं आप यूजायायदे UKO यूज कर ले सकते हैं उच्य क्शाक वाले भी लिए सकते हैं इसके मैडि़ इसको ले सकते हैं इसका तो कोई दुश परभाव नहीं है किसी भी मैडि़सन के साथ चहे हो आप इलाज, ब्लड प्रेशर का या शूगर का अलोपैथी में कर रहे हैं, तब भी इसके साथ वो आप दे सकते हैं, इसका कोई भी किसी परकार का नुकसान नहीं है और इसको लिया जा सकता है अटाक के बाद जब ये मेडिसन ली जाती है और आपके पास आते हैं या ये मेडिसन का सेवन करना शुरू करते हैं, तो साथ साथ जो फिजियो ठरपी या मालिश की भी ज़रूरत पड़ती है देखिए ऐसा है ये रोगी के रोग के ओपर डिपेंड करता है स्पोस कीजिये कि पेशिंट हमारे पास लेट आया या पेशिंट ने इस मेडिसन को लेट लेना शुरू किया उसको उसके ब्रेन में बहुत सारा नुकसान हो चुका है और उसके नुकसान की वज़ा से वो उनकी फ्लیکसिबिलिटी है जो पार्ट्स की वो नहीं है तो इसको फ्लेक्सिबल करने के लिए जो हमारे लिम्स है उनके रोगी के जो पार्ट्स है जो नहीं चल रहे तो उसके लिए हम मालिश हलकी मालिश कर सकते हैं उसको मुमेंट कर सकते हैं फीजियो थ्रैपी जो है उसके बहुत रोल है फिर उसका ताकि वो जो पार्ट्स है क्योंकि ब्रेन से जब मैसेज कनवे होंगे, ब्रेन से जब रत संचार इस मेडिसन दवारा ठीक होगा, तो वो अगर फ्लेक्सिबिलिटी प्रॉपर होगी, तो वो अंग चलेंगे. अगर पेशेंट बिल्कुल स्टार्टिंग में ले लेते हैं, टाइम को बिल्कुल वेस्ट नहीं करते हैं, जल्द से जल्द इस रोग में इसको यूज करते हैं, तो हो सकता है उसको फीजियो थ्रैपी की ना भी अशिक्ता पड़े और मालिश की ना भी जरूर पड़े, तो बहुत वेल्यू है इस डिजीज में, तो फीजियो थ्रैपी और मालिश का रोल इतना है की फ्लेक्सिबिलिटी के लिए, तो उससे बहुत जादा आसर कोई सेंटल नर्वस सिस्टम पे नहीं होता है, वो मेडिसन का ही सेंटल नर्वस सिस्टम पे जादा आसर होता है, जी, तो नंबर्स पे बिलीब करते हैं पेशन्स जो है, यहां पे मैं अपसे यह जरूर पूछना चाहूंगी कि इस मेडिसन को लेके, सेल्फन नियूरो कैपसल को लेके, कितने पेशन्स अब तक जो है वो ठीक हो चुके हैं, देखिए ऐसा है, मैं तो अपने दर्शकों को और यह कहना ही चाहूंगा कि देखिए जगह जगह से इलाज करवा करके उनका विश्वास उनका फेथ खतम हो जाता है, और विश्वास तूट जाता है, बहुत जगह से वो अपना आर्थिक नुकसान कर चुके होते हैं, अपना समय गवा चुके होते हैं, तो मैं तो कि पेशेंट इलाज करवाने से पहले वो ये देख ले कि मैं जहां से जिस संस्थान से या जो मैं मैं मेडिसन ले रहा हूँ हूँ वो मैडिसन का कितने रोगियों को वो ठीक कर चुकी है और इसका जु रिजल्ट से उसके क्या है क्या वाके में ये मैडिसन एफेक्टिव है तो हमने इसके लिए बहुत सारा एक जो डेटा इकठा करना हमने शुरू किया और क्यूंकि हमें भी ऐसे क्वेस्चन साते थे कि आपने कोई रोगी ठीक किया तो वो हमने डेटा भी यूट्यूब पे और बहुत सारे मुवी बनती हैं हमारे यहां पेशन आता है तो हम मुवी बनाते हैं यह नहीं चल पा रहा है तो ठीक होने के बाद जब अपने आप आता है तो वो तब भी हम बनाते हैं तो ऐसे पेशन्स का हम पूरा रिकॉर्ड अपने पास रखते हैं उनका एड्रेस उनके टेलीफोन नंबर अगर कोई मांगे तो हम देते हैं और हमारे पास इतना डेटा है कि हम खुद इस मेडिसन से इतने परभावित हैं हम चाहते हैं कि इसको हम जन जन तक पहुंचा पाएं पूरे विश्व में हम इसका परचार करें और रोगियों को बताएं कि यह अपंग होने से आप बच सकते हैं बिल्कुल बच सकते हैं और हंडर परसेंट आप आतम निरबरता का जीवन जो है वो वेतीत कर सकते हैं जो रोगी मेरी रोगियों से ग्विंती है कि किसी को भी अटाइक है चाहे वो मतलब आप लगा लीजिए कोई आपका प्रिवारिक है सदस्य या कोई आपका रिलेटिव्स है या कोई आपका फ्रेंड है दोस्त है तो तुरंत समय को गवाए बगैर तुरंत इसका जो किसी इसकी चकिसक की हलब से या सीधा हमारी हलप लाइन को यूज करके हमारे दॉक्टर्स की उसको यूज करके आप इसको एकदम से जितना जल्दी हो सके इस मैडिसन को स्टार्ट करवाईए ता कि पेशेंट जो है वो जल से जल हमने देखा कि एक घंटे के अंदर भी पेशें प्लेप कि एसे आगल चाहलगा तो रचोर से नहीं कि मतलब केशों जो हैं ते इन कोशिश की जिए कि मतलब केशीं को तुरंट यह मिले। और तुरंट इसका इसे लाज मिले कर वहाना शुरू करें ताकि पेशींट जो हैंडेकैप नहीं और हम उसको बिल्कुल आतम निर्दबरता का जीवन जो है वो दे सके So इस प्रोग्रम के द्वारा हमने कोशिश की है कि हम अपने जो patients हैं, हमारे जो viewers है उनके सारे सवालों का जवाब दे सके और हमारी एक छोटी सी कोशिश है कि हम एक help कर सकें अपनी तरफ से viewers को कि हम ज़्यादा से ज़्यादा जो है जानकारी दे सके कि ये रोग क्यूं होता है और इसका इलाज जो है वो मौझूद है So thank you so much Dr. Dasan कि आपने इतना समय निकाला हमारे स्टूडियो में आए और इतनी सारी जानकारी हमें दी So Dr. Dasan Ayurvedic Herbal Formulation के द्वारा ये जो capsule बनाए गए है Cellphone Neuro Capsules ये जो है अधरंग को खतम करके आपको एक आतम निर्भरता की जीवन के आगे प्रेरित करते हैं और इसको लेके आप अपने रोग को पूरी तरह खतम कर सकते हैं जाते जाते मैं सरफ इतना ही कहना चाहूंगी कि अपना जो स्वास्ते है आपका आपकी जो सेहत है वो जिन्दीकी का एक एहम حصा है अगर आपकी सेहत नहीं है तो जिन्दीगी में कुछ नहीं है आपना ख्याल रखिये और इन रोगों से दूर रहे हैं नमस्कार के लिए 24 घंटे उपलब्ध है तो समय कवाए बगैर उठाइए फोन और कॉल कीजिए डॉक्टर दसंस 73557 93557 होॉक्ता hurricane को छ़िए астरी करता हुआ हुआ चोन और को वॉक्ता हुआ है झाल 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 झाल